अध्याए एक, कुरुच छेत्र के युद्धि स्थल में सैन में रिश्ण धितराश ने कहा, ये संजय, धर्मभूमी कुरुच छेत्र में युद्धि की इच्छा से इकत्र हुए, मेरे तथा पांडु के पुत्रों ने क्या किया? संजय ने कहा, ये राजन, पांडु पुत्रों द्वारा सेना की दियुरचना देखकर, राजा दुर्योधन अपने गुरु के पास गया, और उसमें ये शब्द कहे, ये आचारे, पांडु पुत्रों की विशार सेना को देखें, जिसे आपके बुद्धि मान शिश्य दुर विराठ सथा दुपद, इनके साथ ही धृष्ट खेतु, शेकितान, राशिराज, पुरुजित, कुंति भोड, सथा शैब्द जैसे महान शक्तिशाली योध्धा भी हैं, पराग्ष्रमी विधामन्यु, अत्यंत शक्तिशाली उत्तमउजा, सुभद्रा का पुत्र, सथा द जो मेरी सेना को संचालित करने में विशेश रूप से निपुण हैं, मेरी सेना में स्वयम आप, भीष्म, कर्ण, फिपाचारे, अश्वथामा, विकर्ण, सथा सोमदत का पुत्र भुरिश वादी हैं, जो युद्ध में सदैव विजई रहे हैं, ऐसे अनेक वीर भी हैं, जो मेरे लिए अपना जीवन प्या करने के लिए उज्वत हैं, वे विविद्ध प्रकार के हत्यारों से सुसज्जित हैं, और युद्ध विद्या में निपुन हैं, हमारी शक्ति अपरी ने हैं, और हम सब पिता में द्वारा भली भाती संदक्षित हैं, जबकि पानोंती भीम द्वारा भली भाती संदक्षित होकर ही सीमिस है, अते इस पहन्यविव में अपने अपने मौचों पर खड़े रहकर आप सभी भीष्व पिता में को पूरी पूरी सहयता दें, तब पुरुवंश के वयोगत्द परंप्रतापी एवं व्रत्द पिता में में सिंग गर वह समवेथ वलत्यंत कुला हल्कून था, दूसरी ओठे शुईत घोनद वारा खीजे जाने वाले जिशाल दर्थ पर आथीन कृष्ण तथा अर्जुन ने अपने अपने धिव्य शंक बजाया, धगवान कृष्ण ने अपना पांच जन्य शंक बजाया, अर्जुन ने दे अनंत विजय नामक शंक बजाया, सता नकूल और सह्डेव ने सुभोष एवं मनी पुष्पश शंक बजाया, महां धनुर्धर काति राज, परम योद्धा शिखंडी, रिष्ट दियुम, विराग, अजे सात्यकी, रुपत, दौपदी के पुत्र, सता सुबद्रा के महां बाहु पुत्र आदी सबों ने अपने अपने शंक बजाया, इन विभिने शंकों की धन कोला हल्पूर बन गए, जो आधाश तथा पर्थी को शब्दाय मान करती हुई, उत्राश्ट के पुत्रों के हिजय को विजीर्न करने लगी, उस समय हनुमान से अंकित द्वजा लग पर आतीन पांडु पुत्र अर्जुन अपना धनुट उठाकर तीर चलाने के लिए उद्वित हुआ, ये राजन शुत्राश्ट के पुत्रों को विभू में खड़ा देखकर, अर्जुन ने श्री कृष्ण से ये वचन कहे, अर्जुन ने कहा, ये अज्वित, शुपा कर के मेरा रत दोनों से नाओं के बीच ले चलें, जिससे मैं यहां उपर्षति युद्व की अविलाशा रखने वालों को, और शस्त्रों की इस महान परिश्चा में, जिनसे मुझे संघर्ष करना है, उन्हें देख सकूँ, मुझे उन लोगों को देखने दीजिए, जो यहा द्वारा इस्प्रटाज संबोधित किये जाने पर, भगवान कृष्चन ने दोनों दलों के बीच में उस उत्तम रत को लाकर ख़डा कर दिया, भीश्व, जोन, सथा विश्व भर के अन्यत समस्त राजाओं के सामने, भगवान ने कहा, कि हे पार्थ, यहां पर एकत्र सार कुरूओं को देखो, अर्जुन ने वहां पर दोनों पक्षों की सेनाओं के मध्ये में, अपने चाचाताओं, पितामहों, गुरूओं, मामाओं, भाईयों, पुत्रों, पूत्रों, मित्रों, ससुरों और शुब चिंतकों को भी देखा, जब कुंति पुत्र अर्जुन न आई करिश्म इस प्रकार युद्ध की च्छा रखने वाले अपने मित्सों तता संबंधियों को अपने समख्ष उपस्त ते देकर मेरे शरीर केंग ताप रहे हैं और मेरा मुख्सूठा जा रहा है मेरा तारा शरीर काप रहा है मेरे रोंते खड़े हो रहे है मेरा गांडी धंश मेरे हाथ से सरक रहा है और मेरी तचा जल रही है मैं यहाँ और लिखा रहने में असमर्त हूँ मैं अपने को भूल रहा हूँ और मेरा सिर शक्रा रहा है ये कृष्ण मुझे तो केवल अमंगल के कारण दिख रहे हैं ये कृष्ण इस युद्ध में अपने ही सजनों का बद करने से न तो मुझे कोई अच्छाई दिखती है और ना मैं उससे किसी प्रकार की विजय, राज्य या सुख की इच्छा रखता हूँ ये गोविन्द हमें राज्य, सुख, अत्वाइस जीवन से क्या लाब क्योंकि जिन सारे लोगों के लिए हम उन्हें चाहते हैं वे ही इस युद्ध भूमी में खड़े हैं ये मदसुदन, जब गुरुजन, पित्रगण, पुत्रगण, पितामह, मामा, ससुर, पौत्रगण, साले कशा अन्य सारे संबंधी अपना अपना धन एवं प्राण लेने के लिए तत्पर हैं और मेरे समष्ष खड़े हैं तो फिर मैं इन सब को क्यों मारना चाहूंगा भले ही वे मुझे क्यों न मार डालें ये जीओं के पालक, मैं इन सबों से लड़ने को तैयार नहीं भले ही बदले में मुझे तीनों लोग क्यों न मिलते हूं इस प्रत्वी की तो बात ही छोड़ दें भला धितराश्ट के पुत्रों को मारकर हमें कौन सी प्रसंदता मिलेगी यदि हम ऐसे आतताईयों का वद करते हैं तो हम पर पाप कड़ेगा अज़े ये उचित नहीं होगा कि हम धितराश्ट के पुत्रों सथा उनके मित्रों का वद करें ये लक्ष्मी पती क्रिश्म इससे हमें क्या लाब होगा और अपनी ही कुटम्लियों को मारकर हम किस प्रकार सुपी हो सकते हैं ये जनारदन जद्यकी लोग से अभिभूत शिप्त वाले ये लोग अपने परिवार को मारने या अपने मित्नों से द्रोह करने में कोई दोश नहीं देखते किन्तु हम लोग जो परिवार के विनष्ट करने में अपरात देख सकते हैं ऐसे पाप कर्मों में क्यों प्रवृत्त हों कुल का नाश होने पर सनातन कुल परमपरा नश्ट हो जाती है और इस तरह शेश कुल भी अधर्म में प्रवृत्त हो जाता है ये कृष्ण जब कुल में अधर्म प्रमुख हो जाता है तो कुल की इससे या दूशित हो जाती है और इस सित्व के पतं से हे विश्टी मंशी अवांशित संताने उत्पन होती है अवांशित संतानों की व्रद्धी से निश्ट ही परिवार के लिए तथा परिवारिक परंपरा को विनश्ट करने वालों के लिए नार की जीवन उत्पन होता है ऐसे पतित कुलों के पुर्खे गिर जाते हैं क्योंकि उन्हें जलता पिंड़ दांग देने की क्रियाएं समाप्त हो जाती है जो लोग कुल परंपरा को विनश्ट करते हैं और इस तरह अवांशित संतानों को जन्म देते हैं उनके दुश्कर्मों से समस्त प्रकार की सामुदाई योजनाएं सता परिवारिक कल्यान कारे विनश्ट हो जाते हैं ये पजापालक प्रिश्म मैंने गुरु परंपरा से सुना है कि जो लोग कुल धर्म का विनाश्ट करते हैं वे सदैव नरत में वास करते हैं ओहो कितने आश्टर की बात है कि हम सब जगन्य पाप कर्म करने के लिए उद्दित हो रहे हैं राज्य सुक भोगने की इच्छा से प्रित होकर हम अपने ही संबंधियों को मारने पर तुले हैं जबी शस्त धारी धृत राश्ट के पुत्र मुझ निहत्पे सतारण भूमी में प्रतिरोध न करने वाले को मारें तो यह मेरे लिए श्रयस्कर होगा संजय ने कहा युद्ध भूमी में इस प्रकार कहकर अर्जुन ने अपना धनुष्ट सथा बान एक और रख दिया और शोक संतप्त शित्त से रत्पयासन पर बैट गया